नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं buxar खबर। डेली न्यूज बुलेटिन में आपका स्वागत है। इसके मुख्य प्रायोजक हैं आर के ज्वेलर्स, आकर्षक आभूषणों के विश्वसनीय विक्रेता, यमुना चौक बक्सर। नजर डालते हैं बुलेटिन की प्रमुख सुर्खियों पर। डीएम के निर्देश पर राजपुर प्रखंड में हुई जन वितरण प्रणाली की जांच। शादी के 25 दिन बाद ही लगा दिया इंदु को ठिकाने, कैमूर से बरामद हुआ शव। सप्ताह में दो दिन जनता की शिकायत सुनते हैं जिलाधिकारी, पहुंचे 33 आवेदन। सौतेले पिता ने गला दबाकर 10 वर्षीय बच्चे को मारा, दर्ज हुई प्राथमिकी। मारपीट के खिलाफ कॉलेज कर्मियों ने बंद किया काम, छात्रों ने भी दिया धरना। गंगा में डूबा नहाने गया किशोर, अगले दिन मिला शव, लापरवाही का आरोप। अज्ञात वाहन ने मारी मां बेटी को टक्कर, पीपी रोड की घटना। बिजली का करंट लगने से झुलस गया राजमिस्त्री, हालत गंभीर। खबरें विस्तार से के प्रायोजक हैं कामधेनु नेक्स, नए जमाने की मजबूत सरिया। जिंदल पैंथर सीमेंट एवं सरिया के मुख्य विक्रेता गंगा सागर बिल्डिंग मटेरियल, गोलंबर बक्सर एवं सिमरी। संपर्क करें नीचे दिए गए इन नंबरों पर। अब खबरों की चर्चा विस्तार से। बुलेटिन की पहली सुर्खी है, जिलाधिकारी अंशुल अग्रवाल के निर्देश पर जनवितरण प्रणाली की दुकानों की सघन जांच का अभियान बीते दिन बुधवार को चला। राजपुर प्रखंड के विभिन्न पंचायतों में जिले के कई वरीय पदाधिकारियों को भेजा गया था। इन लोगों ने पंचायत स्तर पर जाकर, गांव स्तर पर जाकर जनवितरण प्रणाली के दुकानों की सघन जांच की, स्टॉक चेक किया, कितने में राशन बट रहा है इसकी भी समीक्षा की। बुलेटिन की दूसरी सुर्खी भी राजपुर से जुड़ी हुई है। इस थाना क्षेत्र के अकबरपुर गांव में 11 जून को ही इंदु का विवाह हुआ था, लेकिन ससुराल वालों ने 25 दिन बाद ही उसे गला दबाकर मार दिया और शव को कैमूर जिला के नुआंव थाना क्षेत्र के मथही पुल के समीप बोरे में ले जाकर दफना दिया। इंदु नोखा थाना के सिरपुरवा गांव की रहने वाली है। उसके पिता की तत्परता के बाद उसका शव बरामद हुआ। इस मामले में पति समेत पाँच छः लोगों पर एफआईआर हुआ है। बुलेटिन की तीसरी सुर्खी है, जिलाधिकारी अंशुल अग्रवाल सप्ताह में दो दिन जनता की फरियाद सुनते हैं, बुधवार एवं शुक्रवार। यहाँ यह जान लेना आवश्यक है कि इस जनता दरबार कितने बजे आयोजित होता है। इसका समय अपराह्न तीन से पाँच बजे का है। सुबह दस बजे पहुंचकर यहाँ परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। जिला जनसंपर्क कार्यालय ने बताया, बीते दिन बुधवार को कुल तैंतीस आवेदन यहाँ पहुँचे।
जिन्हें आवश्यक विभागों को कार्रवाई के लिए प्रेषित कर दिया गया है। बुलेटिन की चौथी सुर्खी मन को द्रवित करने वाली है। ब्रह्मपुर थाना क्षेत्र के रघुनाथपुर गांव में बुधवार की शाम एक बड़ी ही लोमहर्षक घटना हुई। सौतेले पिता ने अपने दस वर्षीय बच्चे को गला दबाकर मार दिया। हालांकि स्थानीय लोगों की माने तो अमित कुमार जो यहाँ मेडिकल प्रैक्टिशनर के रूप में काम करता है, आरएमपी डॉक्टर जिसे आप ग्रामीण चिकित्सक कहते हैं, वह यहाँ का रहने वाला नहीं है। उसकी पत्नी सपना और इसका दूसरा विवाह है। हाल ही फिलहाल इन लोगों ने रघुनाथपुर में अस्पताल खोला था। सपना को पहले पति से दस वर्ष का एक बच्चा था दीपक। चार दिन पहले ही उसे हॉस्टल से वह घर लेकर के आई थी और मौका देखते ही अमित ने उसका गला दबा दिया। जब माँ से पूछा गया तो उसका रो रो कर बुरा हाल था।
कौन किया है?
हस्बैंड किया है हमसे शादी किया है दूसरा शादी मेरे से किया है।
अच्छा।
हाँ पहले हॉस्टल में डाले थे जगदीशपुर।
क्या? हाँ।
आए। आयो बबुआ आयो बबुआ।
बोलिए बोलिए बोलिए।
चार दिन से लिए आइल बानी कहता कि धर्मशाला खुलल बारे माई।
वो कहाँ है? भाग गया।
आईनी आता बबुआ हमरा।
बुलेटिन की पांचवी सुर्खी है, शहर के एमबी कॉलेज में शिक्षकेतर कर्मचारी हड़ताल पर चले गए हैं। चार तारीख को वहां कुछ छात्र नेताओं द्वारा कॉलेज के कर्मचारियों के साथ हुई मारपीट की घटना के विरोध में उन्होंने अपना कामकाज ठप कर दिया है, धरने पर बैठ गए हैं। वहीं दूसरी तरफ छात्र राजद और रवि यादव जो छात्र संघ को छात्र संघ के अध्यक्ष हैं, इन लोगों द्वारा भी धरना दिया गया। उनका कहना है कॉलेज के कर्मचारियों ने तुषार विजेता को मारकर उसका सर फोड़ दिया, साथ ही हमारे साथ भी गंभीर मारपीट की है। इस धरने में एनएसयूआई और राजद के छात्र भी शामिल रहे। बुलेटिन की छठी सुर्खी है, नगर थाना क्षेत्र के रामरेखा घाट के समीप मंगलवार की शाम गंगा में डूब जाने से धनजी गुप्ता की मृत्यु हो गई। यह शहर के गजाधरगंज का रहने वाला है। इन सेट में आप उसी की तस्वीर देख रहे हैं। परिजनों ने यह आरोप लगाया कि दुर्घटना मंगलवार की शाम हुई, हम लोग प्रशासन के पास मदद मांगने के लिए गए, लेकिन देर शाम होने की वजह से मामला बुधवार के लिए टाल दिया गया और बुधवार को भी समय से मदद मुहैया नहीं कराई गई। बुलेटिन की सातवीं सुर्खी है, शहर के पीपी रोड में अज्ञात वाहन ने जायसवाल धर्मशाला के समीप मां बेटी को टक्कर मार दी।
इसमें कुरपुरवा की रहने वाली नुसरत खातून और उनकी चार वर्षीय बेटी गंभीर रूप से घायल हो गई। संयोग रहा उस समय घटनास्थल के समीप ही भाजपा महिला मोर्चा की जिलाध्यक्ष शीला त्रिवेदी थी। तुरंत ही इन दोनों महिलाओं को विश्वामित्र अस्पताल में ले जाकर दाखिल कराया, जहां इनका उपचार फिलहाल चल रहा है। बुलेटिन की आठवीं सुर्खी है, सिकरौल थाना क्षेत्र के बसौली बसाव गांव में करंट लग जाने से राज मिस्त्री धर्मेंद्र चौधरी बुरी तरह झुलस गए हैं। वे दिनारा क्षेत्र के करोड़िया गांव के रहने वाले थे। सिकरौल इलाके के बसौली बसाव गांव में वे एक व्यक्ति के यहाँ काम करने आए थे, तभी बुधवार को उन्हें करंट लग गया। अब चलते चलते आपके लिए एक छोटी सी सूचना। प्रत्येक रविवार को buxar खबर दिव्य दर्शन नाम से एक साप्ताहिक कार्यक्रम प्रस्तुत करता है। इसमें आप जिले के विभिन्न मंदिरों का दर्शन लाभ प्राप्त कर सकते हैं इस सावन में। आज की बुलेटिन बस इतना ही। आप देख रहे हैं buxar खबर। हमारे साथ अंत तक बने रहने के लिए आप सभी को धन्यवाद।